सभी साथियों को नमस्कार। TEJAS Edu hub की पशु परिचर भर्ती के पार्ट B की क्लास में आपका स्वागत है। देखिए, पशुओं की नस्लों से संबंधित जो सामान्य लेवल के क्वेश्चन थे वो आपको करवा दिए गए हैं। अब जो इलेवेंथ और ट्वेल्थ की जो पशु से संबंधित जो कृषि संकाय में चलती है वो बुक में क्या क्वेश्चन दिए गए हैं उन पे और चर्चा कर लेते हैं। आपसे इस video में थोड़ा निवेदन रहेगा कि video की जो क्वालिटी है आप उसको थोड़ा हाई कर लेवें। बीकानेरी नस्ल के ऊंट की जमीन से थुई तक ऊंचाई होती है 12 से 14 फीट, 10 से 12 फीट, 7 से 9 फीट, कोई नहीं। देखिए, जो ऊंट होता है उसकी जमीन से लेकर जो थुई होती है उसकी, उस तक उसकी ऊंचाई कितनी होती है, तो 12 से 14 फीट उसकी ऊंचाई होती है, ऑप्शन नंबर ए। ऊंट को प्रतिदिन 18 से 36 लीटर पानी की आवश्यकता होती है। प्रतिदिन ऊंट को ऊंट पानी कितना चाहिए याद रख लीजिए। देखिए, ये आपकी जो इलेवन ट्वेल्थ की किताब में दिए गए हैं और उसे प्रतिदिन 75 से 150 ग्राम नमक की आवश्यकता होती है। तो यहाँ से तीन क्वेश्चन बनते हैं। पानी कितना, 18 से 36 लीटर, नमक 75 से 150 ग्राम और बीकानेरी नस्ल का ऊंट है उसकी ऊंचाई 12 से 14 फीट होती है। लगभग सभी ऊंटों की जो ऊंचाई है वो 10 से 14 फीट होती है। ऊंट के कुबड़ का आकार किसकी मात्रा को दर्शाता है? देखिए, जो ऊंट का कुबड़ होता है वो किसी का छोटा, किसी का बड़ा, मध्यम आकार का होता है, तो वो किसकी मात्रा पर निर्भर करता है? पानी की मात्रा, आहार की मात्रा, ऊंट की लंबाई पर कोई नहीं। देखिए, ऊंट की कुबड़ का आकार जो उसको भोजन दिया जा रहा है, जो वो कितना खाना ले रहा है, उसकी मात्रा पर उसके कुबड़ का आकार दर्शाता है, ऑप्शन नंबर बी। अगर वो ज़्यादा भोजन लेता है तो उसका आकार थोड़ा बड़ा होगा। विश्व के ऊंटों में सबसे सुंदर नस्ल कौन सी है? बीकानेरी, जैसलमेरी, सिंधी, मेवाड़ी। देखिए, अगर सबसे सुंदर ऊंट की बात की जाए तो वो बीकानेरी नस्ल का ऊंट होता है, ऑप्शन नंबर ए। अभी मैं आपको बीकानेरी नस्ल का ऊंट दिखाता हूं, थोड़ा video की क्वालिटी को हाई कर लीजिएगा। देखिए, ये है बीकानेरी नस्ल का ऊंट, ये आप देख पा रहे हैं। देखिए, यहां लिखा हुआ है ये नाक की हड्डी ऊपर उठी हुई दिखाई देती है, जिसे यह नस्ल सुंदर लगती है। वर्तमान में जो नस्ल बीकानेरी ऊंट की है वह विश्व के ऊँटों में सबसे सुंदर नस्ल है। ये देखिए, ये इलेवेंथ की बुक में दिया गया है यहाँ पे, तो ये देख सकते हैं आप बीकानेरी ऊंट। किस नस्ल के ऊंट में खोपड़ी आगे की ओर खत्म होती है, वहां पर एक गड्ढा होता है जिसे स्टॉप कहते हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, रट लीजिए कि स्टॉप किस ऊंट में पाया जाता है। ये देखिए, मैं थोड़ी, ये देखिए आप याद कर लीजिए, सिर्फ बीकानेरी ऊंट में ही स्टॉप पाया जाता है, ऑप्शन नंबर ए। ये देखिए बीकानेरी ऊंट के बारे में यहाँ दिया गया है, इसके ऊपर यहाँ लिखा हुआ है कि इसकी खोपड़ी होती है वो गोलाकार होती है, गोलाकार। ये देखिए खोपड़ी होती है वो गोलाकार होती है और उठी हुई होती है। जहां खोपड़ी आगे की ओर खत्म होती है वहां पर एक गड्ढा होता है जिसे स्टॉप कहा जाता है। ये देखिए, ये स्टॉप, ये सिर्फ बीकानेरी ऊंट में होता है। अब देखिए खोपड़ी है वो आगे की ओर खत्म हो रही है, वहां पे थोड़ा हल्का सा एक खड्डा होता है जिसे ये ऊंट है वो बहुत ही सुंदर दिखाई देता है, जिसे स्टॉप कहते हैं। किस नस्ल के ऊंट का मुंह के नीचे का होठ गिरा हुआ होता है? बीकानेरी, जैसलमेरी, सिंधी, मेवाड़ी। देखिए ऊंट का मुंह है, उसका होठ है, जो नीचे वाला होठ है, जो नीचे वाला होठ है वो थोड़ा लटका हुआ होता है, गिरा हुआ होता है, लटका हुआ, या फिर आप ये कह सकते हैं थोड़ा मोटा होठ होता है। ये कौन सी नस्ल में पाया जाता है? तो ये मेवाड़ी नस्ल में पाया जाता है। मेवाड़ी नस्ल का ऊंट है। मेवाड़ी नस्ल मेवाड़ क्षेत्र में पाई जाती है। मेवाड़ क्षेत्र जो अरावली का क्षेत्र है, दक्षिणी अरावली का क्षेत्र, उसे मेवाड़ी क्षेत्र कहा जाता है। एक बार मैं जो मेवाड़ी नस्ल का ऊंट है उसकी आपको फोटो दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये मेवाड़ी नस्ल का ऊंट है। इसकी नस्ल की सबसे खास पहचान यही होती है कि इसका जो होठ है वो गिरा हुआ होता है, होठ गिरा हुआ। ये देखिए, यहाँ आप पढ़ सकते हैं, थोड़ा video की क्वालिटी को अच्छा करके आप इसकी जो विशेषता है उसको पूरे को पढ़ सकते हैं। और सबसे जो अलग पहचान होती है, इसी नस्ल के ऊंट का होठ गिरा हुआ होगा।
किस नस्ल के बकरे में सामान्यतः डाढ़ी होती है? बार बर्बरी, बीटल, सिरोही, लोही। देखिए किसी भी नस्ल का जो बकरा होता है उसमें डाढ़ी नहीं होती है, लेकिन बीटल नस्ल ऐसी है जिसके बकरे में सामान्यतः डाढ़ी होती है। ऑप्शन नंबर बी। मैं देख दिखा देता हूँ आपको बीटल नस्ल का बकरा, अभी देख लीजिए आप। देखिए ये रहा बीटल नस्ल की बकरी। इसमें देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है आप, बकरों में इसमें सामान्यतः डाढ़ी होती है, इसी नस्ल के बकरों में ये डाढ़ी पाई जाती है। तो ये देख लिए बीटल नस्ल का। ये देखिए वैसे पंजाब की नस्ल है, ज़्यादा इसकी उत्पत्ति है वो, लेकिन अपने भी ये कुछ क्षेत्रों में पाए जाते हैं, इसलिए ये क्वेश्चन थोड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है। किस नस्ल की बकरी में पिछली टांगों पर लंबे घने बाल होते हैं? जमुनापुरी, बीटल, बर्बरी, सिरोही। ये देखिए जमुनापुरी नस्ल की जो बकरी होगी उसके जो पीछे के पैर होंगे उन पर लंबे घने बाल होते हैं। इसका उत्तर ऑप्शन नंबर ए होगा। मैं भी आपको फोटो में जमुनापुरी नस्ल की बकरी दिखाता हूँ। ये रही जमुनापुरी नस्ल की बकरी। और ये देखिए ये इसके पिछले बाल हैं, यहाँ पे देखिए आपको लंबे घने घने बाल दिखाई दे रहे हैं। और ये यहाँ लिखा हुआ है देखिए कि इसकी टांगें लंबी होती हैं और पिछली टांगों पर लंबे घने बाल होना इस नस्ल की विशेषता है। तो याद रख लीजिए जमुनापुरी। पिछली नस्ल की जो टांगें वहां पे ये बाल देखिए आपको दिखाई दे रहे होंगे यहाँ पे। ये किस भैंस की नस्ल के सींग छोटे और जलेबी के घेरे जैसे गुंडीदार मुड़े हुए आकर्षक होते हैं? जैसे सींग छोटे होंगे और बिल्कुल ऐसे जलेबी की तरह घेरेदार होंगे, गुंडीदार लिए होंगे। मुर्रा, सूरती, जाफराबादी, भदावरी। मुर्रा जिसे अपन सामान्यतः भाषा में कुन्नी या कुमी बोलते हैं। किस भैंस की नस्ल का रंग तांबे जैसी लालिमा लिया हुआ बादामी रंग होता है? मुर्रा, सूरती, जाफराबादी, भदावरी। देखिए मुर्रा की मैंने आपको विशेषता बता दी है, इसके सींग होते हैं वो घुंडीदार होते हैं, ये काले रंग की होती है, सबसे त्वचा मुलायम होती है तो वो इसी मुर्रा नस्ल की होती है, त्वचा मुलायम। ये देखिए, लेकिन तांबे जैसा कलर बादामी रंग होता है वो भदावरी नस्ल की भैंस का होता है, भदावरी। ऑप्शन नंबर डी। मैं दिखा देता हूं आपको फोटो में, ये देखिए ये है भदावरी।
ये यमुना की तरफ वाले इलाके में पाई जाती है। इस पशु की मुख्य विशेषता तांबे जैसी लालिमा लिए हुए बादामी रंग होता है। ये देखिए, ये तांबे जैसा कलर, ये देखिए ये कलर बिल्कुल तांबे जैसा इसका कलर होता है, बादामी कलर होता है बिल्कुल इसका, काले रंग की नहीं होती है ये पूर्णतया। के नाम से यह भैदा वरी, तो बादाम है, बादाम, बादाम है। इस प्रकार आप याद कर सकते हैं इसे। किस नस्ल की भैंस के जबड़े के नीचे और आधार वक्ष पर सफेद रंग की एक पट्टी होती है? सूरती, मुर्रा, जाफराबादी, कोई नहीं। इसका उत्तर होगा सूरती ए। मैं देखिए आपको समझा देता हूँ, जैसे उसके जो होठ होंगे ऐसे मान लो बिल्कुल, और जो नीचे का होगा ऐसे, ये मुंह है मान लीजिए आप उसका, भैंस का, तो बिल्कुल ये एक तो नीचे की तरफ यहाँ, ये देखिए मैं दूसरे कलर की कर देता हूँ यहाँ पे, यहाँ, और एक ऊपर की तरफ क्या होती है, सफेद कलर की पट्टी होती है यहाँ पे, सफेद रंग की पट्टी। तो ये सूरती में पाई जाती है। यहाँ पे आपको देखना, यहाँ पे बिल्कुल दोनों जबड़े के नीचे भी और ऊपर भी बीच में सफेद रंग की एक पट्टी होगी, तो वो सूरती नस्ल की मुख्य विशेषता है। देखिए जो शुरू के video थे वो आपको बेसिक तैयार करने के लिए दिए गए थे कि आपका जो बेसिक है वो तैयार हो सके, क्योंकि आपने अभी तक पहली बार, मेरे को ये पता है कि आप पशु परिचर की पहली बार ये भर्ती है और पशु परिचर का जो कोर्स है वो पार्ट बी का, वो आप अपने जीवन में पहली बार पढ़ रहे हैं। आपने अगर पशु को पढ़ा है तो सिर्फ जीके के रूप में अभी तक पढ़ा है, इसलिए जो शुरू के video थे वो आपका बेसिक करने के लिए था ताकि आपको इसमें इंटरेस्ट आए। अब जो मैंने पशु की नस्ल का हमारा जो टॉपिक है जीके की तरफ से वो हो चुका है, तो अन्य क्या क्वेश्चन बन सकते हैं वो अब दो तीन जो video होंगे उसमें अपन क्लियर कर लेते हैं। तो आप अपने दोस्तों को इस क्लास को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए, शेयर कीजिएगा और हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ना न भूलिएगा। अगर आपको ये किताब की पीडीएफ चाहिए जो ग्यारहवीं और बारहवीं की क्लास में चलती है तो आप मेरे को टेलीग्राम ग्रुप में मैसेज कर देना, मैं आपको ये किताब की पीडीएफ अवेलेबल करवा दूंगा। धन्यवाद।